Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी वर्कशीट्स के सॉल्यूशन सब्जेक्ट इंग्लिश के। इसी के साथ हम देख रहे थे मैथ्स और साइंस के भी सॉल्यूशन। तो अगर आपने चेकआउट नहीं किए हमारे वीडियोस अपलोड किए हुए तो आप हमारी प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं और सभी के सॉल्यूशन देख सकते हैं। इससे पहले की worksheet अगर नहीं देखी तो वो भी देख सकते हैं। यहाँ पर हम कंटिन्यू देखेंगे worksheet 13 से, तो जिसमें सीखेंगे आप फॉर्म ऑफ वर्ब्स, वर्ब्स का क्या फॉर्म यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, वो हम सीखेंगे यहाँ पर। तो देखिए रेगुलर वर्ब्स दो टाइप की होती है वर्ब्स, रेगुलर इरेगुलर। ठीक है, इरेगुलर में क्या होता है कि सेकंड और थर्ड फॉर्म ना एक जैसी रहती है और इरेगुलर में फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही अलग अलग रहते हैं। तो समझेंगे किस तरह से होता है। रेगुलर वर्ब्स में होता है the verbs which from form their past simple second form and past parti-, uh, participle third form by adding ed. Ed से जो ऐड होते हैं सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में वो होते हैं regular verbs. Uh, to their base form first form are called regular verb. जैसे work, worked, worked, play, played, played, cook, cooked, cooked. ठीक है, ed लग रहा है तो ये क्या है रेगुलर वर्ब, जिसमें सेकंड थर्ड फॉर्म में फर्स्ट फॉर्म के बाद में ईडी लगा दिया जाता है, तो ये होती है रेगुलर वर्ब्स जो कि बहुत ही इजी होती हैं और याद करने में भी इजी होती हैं। अब आ गया इरेगुलर जो कि थोड़ा सा टिपिकल पड़ जाता है स्टूडेंट्स के लिए। तो क्या होती है, the verbs which form their past simple past participle in different ways. ठीक है, सेकंड और थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म को क्या कहते हैं, पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल, और पास्ट सिंपल होता है second form. In different ways, तीनों अलग अलग तरीके से होती हैं, आर कॉल्ड इरेगुलर वर्ब्स। ठीक है, जिन्हें कहा जाता है इरेगुलर वर्ब्स। जैसे write, wrote, written, think, thought, thought. और एक वो वर्ब्स होती है जैसे एक जैसी होती है, जैसे put, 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 cut, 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 है ना, तो ये अलग पार्ट हो गया। तो अब समझेंगे क्वेश्चन यहाँ पर। क्वेश्चन है write the correct form of verb in the blanks as per their respective column. आपको क्या करना है, जैसे फर्स्ट फॉर्म दे रखी है, सेकंड फॉर्म दे रखी है तो थर्ड लिखना है, थर्ड दे रखी है तो फर्स्ट लिखना है, सेकंड लिखना है, फर्स्ट दे रखी है तो सेकंड लिखना है, थर्ड दे रखी है। ठीक है, तो आपको जो नहीं दे रखी है वो फॉर्म लिखनी है। जैसे आस्क का हो गया आस्क्ड, आस्क्ड, ये हो गई रेगुलर फॉर्म में। बीट, बीट, बीटन, ये हो गया irregular. Awake, awoke, awoken, become, became, become, come, came, come. यहाँ पर देखिए फर्स्ट और थर्ड मैच कर रही है, सेकंड अलग है। Begin, began, begun, bite, bit, bitten, boil, boil, boiled, ये रेगुलर में आ गया। बोरो, बोरोड, बोरोड, ये भी रेगुलर में है। Break, break, broke, broken, bring, brought, brought, build, built, built. इसी तरह से bring, brought, brought, build, built, built, buy, bought, bought, call, called, called, carry, carried, carried, catch, caught, caught, climb, climbed, climb, cook, cooked, cooked, close, close, closed. ये बहुत इजी फॉर्म है वर्ब्स की।
इसी तरह से हो जाएगा क्राई का cried cried, first second second third form इसकी सेम रहेंगी। कट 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 बहुत इजी फॉर्म होती है वर्ब की, जो कुछ जिसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही फॉर्म जो है वो इक्वल रहती है, ठीक है, बराबर रहती है। जैसे कट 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 सेम रहती है, ओके। तो जैसे कट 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 हो गया, और आएगी एक जैसे पुट पुट पुट, है ना, तो यहाँ पर ये इजी फॉर्म्स होती हैं वर्ब की। अगला है डू डिड डन, जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। पास्ट टेंस में हम सेकंड फॉर्म के लिए यूज़ करते हैं डिड का, और थर्ड फॉर्म के लिए यूज़ करते हैं डन का, कि उसने कर लिया, ही हैड डन, ठीक है। Drink drank drunk, eat ate eaten, fall fell fallen, ये वो वर्ब हैं जिनमें एन लगता है लास्ट में, जैसे eat ate eaten, fall fell fallen, feel felt felt, बिल्कुल अलग हो जाती है इसमें। फेल्ट फेल्ट हो गया, सेकंड थर्ड सेम है बट फेल्ट फेल्ट हो गया फील का। Fight fought fought, found found भी होता है फाइट का। Fly flew flown, give gave given, hide hid hidden, hit hit hit, देखिए सेम हो गई, हिट हिट हिट, जैसे कट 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 था इसी तरह से हिट हिट हिट। जंप का जंप जम्प्ड, नो का न्यू नॉन, लीव का लेफ्ट लेफ्ट हो जाएगा, लाइट का लिट लिट, लॉस्ट लॉस्ट भी होता है। मीट का met met, put put put, देखिए पुट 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 आ गया। Run ran run, ring rang rung, see saw seen, send sent sent, shut shut shut, ये भी एक जैसे वर्ड। ज़्यादातर आप समझ लीजिए कि जिसमें यू आ रहा है ना, ज़्यादातर सामान्यतः नहीं, सामान्यतः ओके, बट कई वर्ड्स में नहीं होता है ये वाला हिंट। देखिए जैसे पुट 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 हो गया, कट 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 हो गया, C U T cut, P U T put, इसी तरह से H U S H U T shut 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 हो गया। तो ये राइमिंग वर्ड्स भी आप कह सकते हैं इन्हें, पुट शर्ट कट का होता है राइमिंग वर्ड शर्ट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर यू आ गया बीच में, तो इसमें तीनों फॉर्म जो है इक्वल रहती हैं। तो ये आप हिंट लगा सकते हैं कई बार को याद करने के लिए। Next is sing sang sung, sit sat sat, steal stole stolen, teach taught taught, try tried tried, wait waited waited, want wanted wanted, ठीक है। तो ये होती हैं सभी वर्ब्स डन। तो बहुत इम्पॉर्टेंट worksheet है ये, जिसमें आपको वर्ब्स भी याद करने को मिल रही हैं, सेकंड थर्ड फॉर्म में क्या यूज़ करते हैं, सेंटेंस में आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड ये worksheet थी, तो ज़रूर से लर्न करें इन वर्ब्स को। और इसी तरह आगे की worksheet भी हम देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से देखेंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।